मेरे प्रिय आईएएस पीसीएस एस्पिरेंट्स, मैं डॉक्टर आनंद प्रदिक्षित आपके अपने brain train programme for UPSC and PCS से आपके समक्ष मुखातिब हूँ। दूसरा channel Anand Pradikshit life management है, APLM। तीसरा चैनल sivag है, SIVAG, Shikhar IAS virtual academy Ghaziabad. ये सभी free चैनल हैं, इन्हें सब्सक्राइब करिए क्योंकि आपको इन पर वो बताया जाता है जो सामान्यतया कहीं भी नहीं बताया जाता, चाहे वो स्पिरिचुअलिटी का फील्ड हो या अध्ययन का। sivag एक टू the point classes का चैनल है, थोड़े से क्लासेस हैं उसमें, थोड़े ही रहेंगे अगर आप ज़्यादा सब्सक्राइब नहीं करेंगे। जितना ज़्यादा सब्सक्राइब करेंगे उतना ही ज़्यादा बढ़िया क्लासेस आपको उसमें मिलेंगे। sivag के नाम से ऐप भी है जिसमें पेड सेक्शन है और free सेक्शन है। free सेक्शन में वीडियोस डाले जा रहे हैं, आगे चल के वीडियोस आपको free सेक्शन में ही मिलेंगे, शायद यूट्यूब पर ना मिले, इसलिए बेहतर है कि वो ऐप भी डाउनलोड कर लीजिए। ऐप तो free है, ऐप में कोई खर्चा नहीं होता, आपको कुछ विशिष्ट चीज़ें वहाँ मिलती रहेंगी। मेरी शिक्षा यानी डॉक्टर आनंद प्रदिक्षित की शिक्षा, डॉक्टर PK Dixit मेरा नाम है, आनंद प्रदिक्षित मेरा पेन नेम है, यानी कि रचना धर्मिता का नाम आनंद प्रदिक्षित है। आईएएस समकक्ष रैंक से रिटायर्ड हूँ, 4 बार निरंतर पीसीएस में सफल हूँ। ये बात आपको मोटिवेट करने के लिए कही जाती है, बाकी इसके पीछे और कोई उद्देश्य मेरा नहीं है। तुम तो मेरे बच्चे हो, बच्चों के सामने क्या बताया जाए। इतनी सारी क्वालिफिकेशंस हैं कि प्रोस्पेक्टस में पढ़ लीजिए, पूरा पन्ना भर जाता है लिखते लिखते। आपको व्यक्तित्व के बारे में कई बार प्रश्न चिन्ह लग जाते हैं अपने विषय में कि क्या मेरी पर्सनैलिटी आईएएस बनने लायक है कि नहीं, क्योंकि आपके तमाम यार दोस्त, नाते रिश्तेदार, आस पड़ोस के लोग, इवन कभी कभी माता पिता भी ये कह देते हैं कि अपनी शक्ल देखिए आईने में, ये कलेक्टर बनेंगे। Take it as a challenge. मन में कहो कि हाँ देखी तो है, लगता तो है कि बन जाएंगे।
अब बेटा केवल लगने से कुछ नहीं होगा, लगाना पड़ेगा, है ना। लगता तो है कि कलेक्टर बन जाएंगे, तो फिर इसे लगा डालो। प्रत्येक व्यक्ति आईएएस पीसीएस बन सकता है, प्रत्येक व्यक्ति, अगर उसके अंदर वे गुण हैं जो मैं समय समय पर आपको बताता रहा हूं, और अगर नहीं है तो वो उनको डेवलप कर ले। आपके जीवन में ज्यादा ये लोग नहीं होने चाहिए। ज्यादा लोग अर्थात असफलता, कम लोग अर्थात सफलता। आपको दुकान करना है, सेल्समैन बनना है, नेतागिरी करनी है, नेतृत्व नहीं नेतागिरी, पॉलिटिकल लीडरशिप करनी है, तो आपको ज़्यादा लोगों की ज़रूरत है, या ऐसे ही कोई व्यवसायों में। मैं यहाँ आईएएस पीसीएस से कंसर्न हूँ, इसके लिए आपको ज़्यादा लोग नहीं चाहिए। Make a habit that you are a one man army. आप एकल मनुष्य की फौज हैं, आप ही कर्नल हैं, आप ही जनरल हैं, आप ही सार्जेंट हैं, आप ही लांस नायक हैं, आप ही सूबेदार हैं, सब कुछ आप ही हैं, सब कुछ। बादशाह हुमायूं ने कहा है कि एक बादशाहत खुदा यूं ही अता नहीं करता, इसके लिए वो लाखों में से एक को चुनता है। यहां पर यूपीएससी भी लाखों में से एक को चुनता है और तब ये बादशाहत अता करता है। हुमायूं ने ही कहा है, जिसे उनकी बहन गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा में लिखा है कि एक बादशाह को पीर बावर्ची भिश्ती खर होना चाहिए। पीर यानी कि मेंटर, जनता का मार्गदर्शक पीर होना चाहिए। बावर्ची यानी उसको खिलाने वाला, फीड करने वाला, जनता का पेट भरने वाला। भिश्ती प्यास बुझाने वाला, ज्ञान की प्यास बुझाने वाला। और खर यानी सेवक, सेवा करने वाला। इसी को प्लेटो ने कहा फिलोसोफर किंग। आज के जमाने की कंसेप्ट मोहित भट्टाचार्य ने दी सर्वेंट लीडरशिप। इन्हीं सब बातों को हुमायूं नामा में बहुत पहले लिखा गया। साम्राज्य के प्रतीक आज के आईएएस, आईपीएस, पीसीएस, आईएफएस, आईपीएस वगैरह हैं।
क्योंकि हम लोग जो सरकारी अधिकारी होते हैं वो देश की बागडोर संभालते हैं। नेता चुनाव में खड़ा होता है, आईएएस के लिए तुम परीक्षा में बैठते हो, बैठने वाला ज़्यादा स्थायी होता है कि खड़े रहने वाला? इसीलिए नेता 5 साल 10 साल टिकता है, और जो आईएएस, पीसीएस, आईपीएस होता है वो 60 साल की उम्र तक नौकरी करता है, जम के करता है, प्रोवाइडेड इधर उधर पचड़े में ना पड़ जाए और नौकरी से ना निकाल दिया जाए। तो व्यक्तित्व में गुण नहीं है तो डेवलप कर लो, क्या दिक्कत है। तुमने एंड्रॉयड फोन खरीदा, उसके अंदर ऑडियो प्लेयर नहीं था, वीडियो एडिटर नहीं था, उसके अंदर वीएलसी प्लेयर तुमने डाउनलोड कर लिया, या तुमने जो है MX player download कर लिया। अभी तुम एक एंड्रॉयड की तरह से हो, ओपन प्लेटफॉर्म। अब क्या होता है कि तुमने तमाम ऐप डाउनलोड करने हैं, तुम्हें तमाम ऐप डाउनलोड करने हैं। गलत ऐप डाउनलोड करोगे, गलत सोर्स से आएगा, गलत जगह से आएगा, वो ऐप तुम्हें बर्बाद कर देगा, एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म को कंटेमिनेट कर देगा, वायरस भर देगा, ये सब होने लगेगा। सही जगह से आएगा तो सही चलेगा, प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा। वही सही ऐप कैसे डाउनलोड करते हैं और वो कौन से ऐप हैं, यानी वो कौन से गुण हैं, सद्गुण हैं, वो कौन से वर्च्यूज़ हैं, वो कौन सी वैल्यूज़ हैं, वो कौन सी क्वालिटीज़ हैं, यही मैं तुम्हें बताता हूँ, क्योंकि तुम्हें अपना बच्चा समझता हूँ इसलिए बताता हूँ। व्हाट्सएप पर कुछ भी पूछना इस समय निषिद्ध है, मना है। बीच बीच में मैं 5-7 दिन के लिए ओपन कर देता हूँ, तुम्हारे विचार जान लेता हूँ, जवाब दे देता हूँ। आजकल मना है। फीस स्ट्रक्चर जानने के अलावा और कोई चीज़ वहाँ नहीं पूछी जा सकती है, क्योंकि मैं देख ही नहीं रहा, मैं व्हाट्सएप नहीं देख रहा। जब आप इनिशियल अमाउंट जमा करने को होते हैं, जब आप पूछते हैं कि सर मैं पेटीएम करने जा रहा हूं, तब वो मेरी तरफ ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, तब मैं ऑडियो में आपसे बात करता हूं और आप निश्चिंत हो जाते हैं कि मैं जो धनराशि फीस की जमा कर रहा हूं वो आनंद सर के पास ही जा रही है, मेरा ही अकाउंट है, मेरा ही नाम है। निश्चिंतता से आप जमा कर सकते हैं, मिलने की आवश्यकता नहीं है, अकाउंट में जमा करिए। आजकल वैसे भी कोरोना वगैरह की धमक चल रही है, ईश्वर करे आप सब सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। मैंने फेसबुक पर लिखा था कि यदि कोई मुझसे मेरी विश मांगे तो मैं ये नहीं कहूँगा कि मेरे जितने बच्चे हैं सबको आईएएस पीसीएस बना दो। बच्चे तो बहुत हैं, इतने तो आईएएस पीसीएस की पोस्ट ही नहीं है।
तो मैं ईश्वर से यही विश मांगूंगा कि मैं प्रत्येक बच्चे के मन में जाकर ये जान सकूं, उसके भविष्य को देख सकूं कि उसके लिए कौन सा भविष्य मुफीद होगा, और ईश्वर मुझे अगर इतनी शक्ति दें तो मैं उसको वो भविष्य दे के चुपचाप भाग आऊं। अभी तुम्हें भी नहीं पता तुम्हारे लिए क्या फायदेमंद है, इसलिए कुछ चीज़ें ऊपर वाले के हाथ में छोड़नी चाहिए। मैं हमेशा कहता हूँ, ये आईएएस पीसीएस का करियर ऐसा है कि जो तमाम बच्चों को तबाह कर देता है, इसलिए कि इसमें चांस लिमिट बहुत ज़्यादा है, एज लिमिट बहुत ज़्यादा है, नॉर्मल से कहीं ज़्यादा। तो एबनॉर्मल चीज़ें अच्छी नहीं होती हैं। आप लगातार 32 साल, 35 साल या 37 साल या 42 साल या 45 साल की उम्र तक लगे रहते हैं। इस बीच में कुछ व्यवसाय आधे अधूरे मन से करते रहते हैं, ना उसमें सफल हो पाते हैं और ना इसमें सफल हो पाते हैं। एनीवे, ये आपकी चॉइस है, मैं इस पर कुछ नहीं कहूँगा। मैं तो एक बात जानता हूँ, मैंने केसियो बजाना सीखना चाहा, अच्छा सा एक लाया, केसियो कंपनी का नहीं, यमाहा का था, थोड़ा बहुत ट्राई किया। मेरे बेटे तो सब एक्सपर्ट हैं, उन्होंने कहा कि पापा ऐसे सीखिए ऐसे सीखिए। मैंने थोड़ा बहुत देखा, मैंने कहा मेरे बस का नहीं, मेरी उंगलियां अब नहीं चलेंगी इस उम्र में, रख दिया, छोड़ दिया, लेफ्ट बिहाइंड। रीज़न ये कि मैं जितना समय उंगलियां साधने में लगाऊंगा, हारमोनियम बजाना मुझे आता था बट केसियो में लाइक नहीं करता, उसके जो सुर है ये C D E F G H वाले, ये मुझे पसंद नहीं आते। जो शुद्ध सारे गामा में आनंद आता है वो इसमें नहीं आता, वो सुर है ही नहीं जो हारमोनियम में सीखे थे। बस यही मैंने डिसाइड किया कि मैं नहीं सीखूंगा। निर्णय त्वरित होना चाहिए, समझ लेना चाहिए कि मैंने इतनी तैयारी की, मैंने इतना सब कुछ किया, फिर भी मैं नहीं निकल पा रहा। इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ मैं किसी और काम के लिए बना हूं और वो काम इससे बेहतर हो सकता है, ज़्यादा कलात्मक हो सकता है, ज़्यादा क्रियात्मक हो सकता है, ज़्यादा रचनात्मक हो सकता है, क्रिएटिव, ज़्यादा संरचनात्मक हो सकता है, स्ट्रक्चरल, आप स्ट्रक्चर बदल सकते हैं, ज़्यादा मोटिवेटिंग हो सकता है, ज़्यादा खुशनुमा हो सकता है, खुशगवार हो सकता है। कारण यह है कि आप अगर अपनी हॉबी को प्रोफेशन बनाते हैं तो इससे सुंदर चीज़ दुनिया में कोई नहीं, इससे बेहतर संसार में कुछ नहीं है। 3 इडियट्स में से एक बन जाइए, ऐसा इडियट होना कोई बुराई नहीं।
मैंने अपनी हॉबी चुनी व्यवसाय के लिए, आईएएस के समकक्ष रैंक छोड़ दिया 15 साल पहले ही रिटायरमेंट के, क्योंकि मेरे मतलब का नहीं था, मेरे चॉइस का नहीं था। मेरे बेटों ने आईएएस पीसीएस की तरफ देखा भी नहीं, अपने हॉबीज़ को अपना करियर बनाया और ईश्वर के पास से वो अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त है। कोई ज़रूरी नहीं है कोई आईएएस बन के ही। आज जब मेरे बेटे का प्रोग्राम होता है तो सुरक्षा में जिला प्रशासन लगा होता है। रॉक स्टार है वो अनुराग दीक्षित, सुरक्षा में लगा होता है। ज़रूरी नहीं है कि आप आईएएस पीसीएस बन के वो प्राप्त करें, आपका कोई ऑटोग्राफ नहीं मांगेगा कभी भी। एक रॉक स्टार का, एक कलाकार का, एक संगीतकार का, एक गायक का, एक चित्रकार का, एक शायर का ऑटोग्राफ मांगा जाता है। आपका सिग्नेचर बहुत लोग मांगेंगे, इस योजना पर साइन कर दीजिए, इतने लाख इतने करोड़ पर सिग्नेचर कर दीजिए। आपके हाथों से बहुत सा वैध अवैध धन बट जाएगा। ये तो आप कर सकते हैं। आप बिना मास्क लगाए बैंक लूट सकते हैं, सारा पैसा हजम कर सकते हैं, भ्रष्टाचार में आकंठ डूब सकते हैं, बाद में जेल भी जा सकते हैं। लेकिन आप अगर प्राइवेट यदि अपना कार्य करते हैं, अपने बॉस आप खुद हैं। अब आप कहेंगे कि चैनल तो आईएएस पीसीएस का है, आप तो दूसरी तरफ ले जा रहे हैं। बेटे हर कोई तो नहीं बनता ना। 50,000 सब्सक्राइबर हैं तो क्या 50,000 बन जाएंगे? मेरे क्लास में 30-40 लोग पढ़ते थे तो क्या 30-40 लोग बन जाते थे क्या? कभी कभार 100-125 भी हुए। पूरे विश्व में जो लोग पढ़ते थे अपने अपने घर बैठकर मुझसे, उनको मिलाकर, तो क्या सारे लोग बन गए? नहीं। सूर्य का काम रोशनी बिखेरना है। तीन तरह से लोग उपयोग करते हैं। कुछ लोग छाता लगा लेते हैं, रोशनी का उपयोग ही नहीं करते। कमरे में बैठे रहते हैं, रोशनी का उपयोग ही नहीं करते। कुछ लोग उस रोशनी में निकलते हैं, विटामिन डी का निर्माण करते हैं, त्वचा दमकती है बिना किसी हल्दी के, टर्मरिक के पाउडर के या क्रीम के। और कुछ लोग उसी सूर्य की धूप में सोलर पैनल लगा लेते हैं, बिजली पैदा करते हैं। जब सूर्य नहीं होता तब भी उस सूर्य की धूप का आनंद लेते हैं। यही लोग आईएएस पीसीएस बनते हैं। ज्ञान तो मैं सबको दे रहा हूं, उपयोग करने के ऊपर बात है। How are you using the knowledge given by me? गुरु विद्युत स्फुल्लिंग है, ना ऑक्सीजन है ना हाइड्रोजन है। ऑक्सीजन हाइड्रोजन आप हैं। पानी का विघटन करेंगे तो ऑक्सीजन निकलेगी, हाइड्रोजन निकलेगी, गुरुजी नहीं निकलेंगे, यानी बिजली की कड़क नहीं निकलेगी। जिस कड़क के कारण, जिस चमक के कारण वो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन मिले थे, उन्हें हम अलग कर सकते हैं। अलग करने के लिए भी बिजली चाहिए, इलेक्ट्रोलिसिस चाहिए।
समझ रहे हैं ना? गुरु की भूमिका बहुत अलग है। गुरु कैटलिस्ट है, मैं कैटलिस्ट का काम करता हूं। कोई गारंटी किसी गुरु की नहीं होती कि वो ये पढ़ा देगा तो ये आईआईटी नहीं है, एमबीबीएस नहीं है कि 12वीं क्लास करके बच्चे आए, इतने बच्चों में कितने सेलेक्ट हो गए कि 90% रिजल्ट रहा। ये आईएएस पीसीएस है, ये सामान्यज्ञ सेवा है। इसमें दुनिया जहान के हर विषय को पढ़ना पड़ता है। <laughs> तो हर कोई बन सकता है। सामान्यज्ञ का अर्थ ही यही होता है। Generalist means general public. Simply you are a graduate and your age is between 21 to 32 for general candidate and reservations apart. आप अगर उस आयु वर्ग में हैं और आप ग्रेजुएट हैं तो आप आईएएस पीसीएस बन सकते हैं। ये कहाँ लिखा है कि आपकी नाक इतनी लंबी होनी चाहिए, कि आपके कानों का साइज ये होना चाहिए, कि आपके गाल इतने फूले होने चाहिए, या आपका कद इतना होना चाहिए। हाँ, आईपीएस में कद की बात थोड़ी सी होती है बस, और तो कुछ है नहीं। याद रखिए, ये दरोगा भर्ती नहीं है, ये सिपाही भर्ती नहीं है। दौड़ा के, भगा के, सीना फुला के, पिचका के, ये सब नाप जोख नहीं की जाती। फ्लैट फुट और फलाना ढिमाका, ये सबसे कोई मतलब नहीं है। अधिकारी बन रहे हैं आप, तो व्यक्तित्व को लेकर परेशान मत होइए। मेरी गारंटी है जिस दिन आप प्री क्वालिफाई कर लेंगे और मेंस क्वालिफाई कर लेंगे तो आपका व्यक्तित्व निश्चित रूप से ऐसा होगा कि आप इंटरव्यू क्वालिफाई कर लें, because that is a personality test. उस पर्सनैलिटी टेस्ट में आप फेल क्यों हो जाते हैं? फिर फेल तो होते ही हैं लोग नेचुरली। रेशियो होता है, कहीं 3 में से 1 पास होता है, कहीं 2 में से 1 पास होता है, कहीं 5 में से 2 पास होते हैं। अलग अलग रेशियो रखते हैं लोक सेवा आयोग। कुछ तो फेल होते ही, नहीं तो मेंस निकलते ही नौकरी मिल जाती। फेल वो होते हैं जो इंटरव्यू को नॉर्मल नहीं लेते, जो इंटरव्यू को फिर से एबनॉर्मली टेकअप करते हैं, जो बहुत सज धज के बड़े बन ठन के इतराते बलखाते लहराते चमकाते जाते हैं, वो फेल होते हैं। जो इंटरव्यू को नॉलेज का टेस्ट समझ लेते हैं, घबरा जाते हैं, पसीने छूट जाते हैं। अगर उन्होंने एक प्रश्न पूछ दिया कि पूरे भारत में सिंचित कृषि क्षेत्र कितना है परसेंटेज पूरे भारत के क्षेत्रफल का, कतई इसका उत्तर आवश्यक नहीं, मुझे खुद नहीं पता, किताबों से रट रटा के तुम लोग एसएससी वगैरह के लिए सब तैयार करते होगे। आईएएस में तो पूछा नहीं जाता, पीसीएस में कभी कभी पूछ देते हो। ठीक है, इंटरव्यू के टाइम पे अगर नहीं याद है, आप एक बार विज्ञापन तो देखिए आईएएस का, उसमें साफ लिखा है it is not a test of knowledge, कोई क्रॉस क्वेश्चन नहीं होता उसमें। ये नॉलेज का टेस्ट नहीं है बेटा, ये बातचीत है।
अंकल लोग आए हैं, बच्चों से मिलने आए हैं, देखें कितने बच्चे IAS, PCS, IPS, IFS, IRS बनना चाहते हैं। पीसीएस अलग, पीसीएस का इंटरव्यू अलग होता है, स्टेट लेवल का होता है। तो कौन क्या बनना चाहता है तो उससे थोड़ा बातचीत करते हैं। ये वो लड़का दिखाई या लड़की दिखाई भी नहीं है शादी के लिए। इसमें सिंपली आपका आईक्यू लेवल वगैरह कुछ नहीं चेक करते, आपका ईक्यू देखते हैं। ईक्यू, इमोशनल कोशिएंट, यानी आप अपनी भावनाओं को किस कदर नियंत्रित कर सकते हैं, कितना आप अपने ऊपर काबू रख सकते हैं, कितना खुशनुमा आपका पर्सनैलिटी है, आपका जो अपीयरेंस है, आपको देखकर मन में प्रसन्नता होती है कि नहीं कि आप लौकी जैसा मुंह लटका के चले गए अंदर, वो भी कद्दू जैसे हो गए आपको देखकर। तो लौकी और कद्दू का मेल नहीं होता वहां। आप कितने चीयरफुल हैं। कहते हैं कि जिसको देखकर दूसरे के चेहरे पर मुस्कान हो आ जाए, व्यक्तित्व तो वो होता है। ऐसा व्यक्तित्व लेकर जाइए, खुश रहिए, मस्त रहिए, न त्रस्त होइए, न त्रस्त करिए, व्यस्त रहिए, ध्वस्त मत रहिए। इन बातों को याद रखेंगे तो इंटरव्यू में देखें कौन निकालता है आपको। और हाँ, ये याद रखिए कि यूट्यूब पर जो तमाम वीडियो पड़े हुए हैं, मेरे नहीं दूसरे लोगों के, जिनमें ये बताया जाता है कि इंटरव्यू में ये प्रश्न पूछे जाते हैं कि यदि मैं आपकी बहन के साथ भाग जाऊं और यदि आपको पता चले कि आपकी माँ एक वेश्या थी, लड़कियों से पूछा जाता है कि सुबह आप उठे आपको पता चले आप प्रेग्नेंट हैं, और क्या मैं बताऊं, छोड़ो, कभी कभी बोल भी देता हूं, कभी कभी हिम्मत नहीं पड़ती, इतने अश्लील बातें लिखी रहती हैं। ऐसा कोई प्रश्न नहीं पूछा जाता, कभी भी, कभी भी कोई प्रश्न नहीं पूछा जाता, इस तरह का कोई क्वेश्चन नहीं पूछा। वो लोग अभद्र नहीं है, द्व्यर्थी डायलॉग नहीं बोलते, दादा कोंडके नहीं है। एक दादा कोंडके हुआ करते थे, उनकी सब फिल्में द्व्यर्थी होती थी। इंटरव्यू बोर्ड है, रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं, बड़े प्रतिष्ठित लोग हैं, आपके घर के बुजुर्गों जैसे हैं, आपके दादा और नाना ताऊ चाचा जैसे हैं, पिता समान व्यक्तित्व होता है उनका, बहुत ही शालीन और जेंटलमैन जेंटल वुमेन होती हैं। कभी कभी आपको छेड़ते हैं, थोड़ा तंग करते हैं जानबूझकर। टेक it lightly, मजे में लो इस बात को।
एक लड़का अंदर गया बोर्ड के सामने, बोर्ड में लोगों ने अपने आपस में एक दूसरे की ओर देखा, कहा लो ये एक और आ गए देश की सेवा करने। एक्चुअली पिछला लड़का गया होगा, उससे पूछा होगा आप क्यों आना चाहते हैं, उसने कहा होगा देश की सेवा करने। तो वो लोग हंस ही रहे थे, तब तक इनकी एंट्री हो गई। उसी कंटिन्यूअम में उन्होंने कह दिया। ऐसे में ये नहीं कि नहीं सर ये नहीं, नहीं सर वो नहीं, ऐसा कुछ नहीं, मुस्कुराइए, आपसे अभी कोई प्रश्न कहा ही नहीं है, वो तो आपस में बातें कर रहे हैं। ऐसी तमाम बातें मैं बताता रहता हूँ। To the point focus, chapter wise, syllabus wise पढ़ना है तो पेड क्लास में आइए। 800 वीडियो में बहुत कुछ मैटर मैं दे चुका हूँ, उनको देखिए। पेड क्लास की फीस कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। दिल्ली में लगभग 2 लाख के आसपास तो जीएस की फीस ले लेते हैं प्री कम मेंस की, ये तो 1.5 लाख के लगभग है। इसमें 9 पेपर मेंस के हैं पब्लिक एड इंक्लूडिंग, और 2 पेपर प्री के हैं। पर्सनैलिटी डेवलपमेंट है, डेली असाइनमेंट्स हैं, चेकिंग है असाइनमेंट्स की, notes चेकिंग है, notes मेकिंग है, notes टेकिंग है, एक्सेप्शनली टीचिंग है। मैं सदैव के लिए जब तक आप स्वयं बंद न करें आपसे जुड़ा होता हूँ, आपके सभी प्रश्नों के उत्तर देता हूँ व्हाट्सएप पर और फेसबुक पर। व्यक्तिगत संपर्क बिल्कुल नहीं है, पर्सनली मिलने की इजाज़त नहीं है किसी को भी। और क्या चाहिए? निबंध चेक करता हूँ, मेंस के आंसर राइटिंग चेक करता हूँ, आइडियल आंसर देता हूँ, आइडियल notes देता हूँ, बताता हूँ कैसे बनाए जाते हैं। ये नहीं पुराने बच्चों के notes पकड़ा दिए और जहुआ भर के वो सब जो है, ये सब मूर्ख बनाना है। हर एक की शैली अलग होती है, आपकी शैली स्वयं की विकसित कराई जाती है। इस सब के लिए पेड क्लास है। 3 तरह का है, बिना पब्लिक ऐड के ले लीजिए, विद पब्लिक ऐड ले लीजिए और खाली पब्लिक ऐड में ले लीजिए। अगर पब्लिक ऐड और पब्लिक ऐड के बिना वाले क्लास की फीस जोड़े तो उतनी ही है जितनी टोटल की है, ये नहीं कि ज़्यादा पड़ेगी अगर आप पार्ट में एडमिशन लेंगे। आप 4 पार्ट में ले सकते हैं, 5 पार्ट में ले सकते हैं। इसके लिए व्हाट्सएप करके मुझसे पूछ लीजिए या 4 से 5 बजे कॉल करके पूछ लीजिए कि क्या प्रोसीजर है पार्ट पेमेंट का, वो भी सुविधा उपलब्ध है, सब कुछ अवेलेबल है। लेकिन आपको सीरियस होना पड़ेगा और ये अंतर समझना पड़ेगा कि एक पर्सन जो निरंतर सफल हुआ है, जिसके बच्चे सफल होते हैं, तो केवल ये नहीं कि उनके नाम बता दिए जाए। मेरे बाकायदा मेरे बच्चे जब सफल होते हैं तो देश के किसी महत्वपूर्ण बड़े अधिकारी, प्रमुख सचिव या डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस या मंत्री या किसी किसी से मिलते हैं जाकर कि ये utkarsh शिखर एकेडमी के बच्चे हैं। utkarsh एकेडमी कानपुर हमारी, स्वरूप नगर में छोटे भाई डॉक्टर प्रदीप दीक्षित, अलका दीक्षित, उनकी पत्नी, ये एक ही संस्था है। मैं यहाँ से ऑनलाइन पढ़ाता था पहले वहाँ, अब आजकल नहीं पढ़ाता, अब ऑनलाइन सिर्फ आप लोगों को पढ़ाता हूँ।
क्योंकि वो सिंक्रोनाइजेशन पॉसिबल नहीं है। यहाँ क्लास नहीं चलता, पहले यहाँ भी क्लास चलता था, साइमल्टेनियसली कानपुर में क्लास चल रहा होता था। अब वो सिस्टम नहीं है इस समय, क्योंकि यहाँ क्लास बंद कर दिया गया। तो हमारे बच्चे प्रमाणित हैं कि ये हमारे बच्चे हैं, हमारे सिलेक्शंस हैं। इंटरव्यू के लिए बिल्कुल मत घबराइए, कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, किसी प्रकार से भयभीत होने की ज़रूरत नहीं है। आपको कोई गली मोहल्ले का यार दोस्त, नातेदार, रिश्तेदार, गांव के निठल्ले बुजुर्ग, सैलून में बैठे हुए फालतू लोग, तमाम सारे कस्बे के गांव के लोग आपको कितना ही डिमोरलाइज करते रहें, चिंता मत करिए। अग्निहोत्री जी सबकी ज़िंदगी में होते हैं, एक मेरी ज़िंदगी में थे, मेरे एक साथी थे, हर बात पर डिमोरलाइज करते थे। अरे बड़ा कठिन होता, बहुत कठिन होता है, अरे इंटरव्यू तो बहुत ही कठिन होता है, होता ही नहीं, कोई पास ही नहीं होता उसमें। तो हमने कहा हर साल इतने लोग कहाँ से निकल जाते हैं? अरे जुगाड़ होती है। जब इंटरव्यू में भी निकल गए तो कहने लगे मेडिकल में निकाल दिए जाओगे, तुम चश्मा लगाते हो, तुम्हारा ये है वो फलाना, झुक के चलते हो। ऐसी ऐसी बातें निकालते हैं लोग अपनी कुंठा निकालने के लिए। आप इन निगेटिव ऊर्जा वाले लोगों से दूर रहें। और यदि आप कई बार एग्जाम दे चुके हैं, नहीं हो रहा है, ऐसा नहीं कि आप अयोग्य हैं, कि आप इस लायक नहीं हैं या आप नालायक सिद्ध हो गए हैं, नहीं, ईश्वर ने आपको किसी बेहतर काम के लिए बनाया है, वो काम करिए। आप अपना एनजीओ खोल सकते हैं, आप अपना कार्य कर सकते हैं, अपनी हॉबीज को अपना व्यवसाय बना सकते हैं। इस बारे में मैं काउंसलिंग नहीं कर पाऊंगा आपकी, क्योंकि ये मेरा विषय नहीं है। ये आपको अपनी क्षमता स्वयं खोजनी पड़ेगी कि मैं क्या काम करूं। इसके लिए धनराशि की व्यवस्था आप कैसे करेंगे, ये आपका विषय है। आजकल तो बहुत सारी वेबसाइट्स और बहुत सारे संस्थाएं हैं जो लोगों की मदद करती हैं, सरकारी योजनाएं हैं और वास्तव में वो काम भी करती हैं। सरकार में इतने साल रह चुका हूं, मैं जानता हूं सरकार से ज़्यादा बेहतर काम कोई नहीं करता। ये बात अलग है कि भ्रष्टाचार है इसलिए काम देर से होता है और उन लोगों का जल्दी होता है जो पैसा देते हैं, लेकिन ये तो बुराई हमारी आपकी ही तो है। अगर हम बैठ के यहाँ रोते हैं कि सरकार में लोग भ्रष्ट भरे पड़े हैं, तो हम ही तो वहाँ जा रहे हैं। कौन जा रहा है? हम ही जा रहे हैं। और इस इरादे से जा रहे हैं कि एक साल में कोठी खड़ी कर लेंगे, बढ़िया लैंड रोवर ले लेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, गांव वाले सीने पर चढ़ा के दिखाएंगे, उनको सीने पर सांप लौट जाएंगे देखकर हमें, इसीलिए तो जा रहे हैं। अगर इसलिए जा रहे हैं तो फिर रोना रोने से क्या फ़ायदा कि सरकारी नौकरी में भ्रष्टाचार है। आप स्वयं वही सपने लेके जा रहे हैं, वो सपने मत देखिए। अगर आप भ्रष्टाचार के सपने देखना बंद कर देंगे तो अगले 10, 20, 50 साल में भ्रष्टाचार समाप्त हो जाएगा। As simple as anything can be. Pandit Shriram Sharma Acharya कहते हैं, गायत्री परिवार के मुखिया, हम बदलेंगे जग बदलेगा। हम बदलना नहीं चाहते, जग बदल जाए। तो जग काहे को बदलेगा भैया?
पहले खुद को बदलिए, खुद ही को कर बुलंद इतना, पहले बुलंद करो खुद ही को। Thank you.